असलाम अलाइकूम, प्रियोशी खर्थेरा, कोर्स ठीक है, आचका में आलो चुना कुर्बो, तुम्हाद इंग्रेजी बोईर, एक्टिभीटी 6.1.2 ए, 81 रोए छे मूल बोईर, 89 नमबर 20 छाइम, एबंग एखाने बेशकेच प्रोष्ट रोए छे, ए प्रोष्णो, बी प्रोष्णो, एबंग सी नमबर प्रोष्णो, मुष्ट तीन्टी प्रोष्ट रोए छे, ए तीन्टी प्रोष्टे समधान की होते पाड़े, ताम रैक नाल चुना कुर्बो, तो चलो देखे देछी, जेकाने कीकी प्रोष्ट रोए छे, आर तार समधान आम्रा ठीक की भाबे लिख्टे पारी शिखार थेरा आमदर प्रथां प्रोष्ण How do you address your head teacher when you write an application to him or her तुमी की भाबे तुमार head teacher बाप्रोधान शिख्खो के सम्मधन करो जखन तुमी तारकाचे कुन वेक्टे आवेदन बादर्खस्त लिखो तुमी की भाबे आम्रा तारके सम्मधन करे थाकी शेक्टी मुलो तो एकखान जानते जाओ हुए छे तो एंसरे आम्रा लिखते पारी जे I address him or her with respect for example to the head teacher और थाद आमी ताके सम्माले शाथे address करी बादर्खस्त लिखो एक ती उधारन होते पारे to the head teacher तो खुन बांगला आम्रा लिखे थाकी बराबर प्रधान शिक्खक और इंग्र्जीते आम्रा लिखे थाकी to the head teacher तो एभाबी मुलो तो आम्रा एक एंसरे लिख्बो एर पड़े बी नम्बर जानता चाह हुए छे which words or phrases do you use to address your friend kajin when you write a letter or email अर्थात तुमी जखन तुमार कुला बंधु बा कुनो काजिन के कुनो चीछी बा email लिखो तुमी शिक्खाने शाधरों तो कुन धरो नेर phrase बा वर्ब गुलो ब्याबहर करो तादर के सम्मधन करार जुन्नो तो जहेतु आमड़ा आमदर फ्रेंज बा काजिन के कुनो चीछी लिखी बा email लिखी शेती किन्तो हवे एक्टी informal email तो informal email ले शाधरों तो आमड़ा एधरों नेर addressing बा सम्मधन गुलो लिखे थाकी जामन dear friend to my dearest sister अथो बा beloved friend शाधरों तो एधरों नेरे addressing गुलो लिकिन्तो आमड़ां तादर के सम्मधन करार जुन्न बाभार कुरे थाकी इर पड़े दैखो स्तीनों पर जानता चाहा हुए छे How is your writing to your teachers different using words, phrases, tone, addressing, etc from your writing to family members अर्थत जखन तुमी तोमार हिक्खो के कोनो चीठी लिखो बा कोनो कीछुनिये लिखो ताखन शेजी की भाबे आलादा हुए जखन तुमी कोनो चीठी तोमार family members के लिखो शिक्खार थिरा खुब सहच भावे बोलते गेले family member एबों teacher दर काछे लैखा कोनो कीछु की भाबे एक्टी थेके आलादा हुए शेटी आलादा हो थे पार यूजिंग words or phrases एक खेत्रे टोन अथब एड्रसिंगेर खेत्रे तो आमड़ा एई प्रोष्टर उत्तड़े याकुन एटी देख बोचे जए की भाबे आमदे teacher एर काछे लैखा कोनो कीछु शेटी फेमिली मेंबर्स बादा पोरिबारे शंतो शुदर काछे लैखा कोनो कुछुर थेके भीन्द होए तो द्याख होए एंसर मार लिखते पारी writing to teachers typically involved a more formal and respectful tone compared to writing to family members द्याख बोला हुए छे जे writing to teachers typically involved a more formal अर्थाथ शेटी संधरन तो formal हुए बा प्रातिष्ठानिक हुए and respectful लेवों शेखाने respectful tone थाके बा सम्मान जनव भोंगी शेखाने थाके compared to writing to family members जेता तुलो ना मुलोक अनेक्टा family member देर काछे लैखा कुनो चीठीर चे अर्थाथ शेखन आम्रा प्रो चीठी लिखी बाग जे कुनो लैखाई लेखी ना कैनो शेटी family member देर तुलो नाए शेटी more formal हुए more respectful tone हुए अर्थाथ शेटी किन्तु बेशी प्रातिष्ठानिक मुडे आम्रा लिखे थाकी For example, उदहरन छोड़ो When I write to my teachers, जोखन, आमी आमार शिक्खब के लिखी Generally, I use formal tone and average, overly casual language शाधरन तो तो तोखन, आमी की कोड़ी formal tone ब्यबहर कोड़ी बाप्रातिष्ठानिक जे भोंगी गुलो रुए छे, शेगुलो ब्यबहर कोड़ी and average, overly casual language एबंग, शाधरन जे शकल भाख्षागुलो रुए छे, शेगुलो मुलो तो आमी पोडिहार कोड़ी बाइड़ी ये चोली But to my family members, किन्तु जोखन, आमी आमार family member दर काच्छे चीठी लिखी, बाकोनुके चो लिखी I use informal tone, तोखन आमी शेखा ने informal tone, बा अप्टातिस्छानिक जे भोंगी रुए छे, शेटी ब्यबहर कोड़ी Again, the purpose of my writing to the teachers is seeking information, asking for assistance or submitting assignment देखो बला हुए छे, आमार आमी जखन आमार शिखो केर काचे कोनो की चुनी ये लिखी, तोखन तार उन्देश्यो भिन नहय शेटी की, शेटी होते बार सेखेंग इन्फोर्मेशन, और अर्थात कुनो तत्थो चावा, asking for assistance, कुनो शाहाद्यो चावा, और submitting assignment कुनो assignment तुमी, सब्मीच कोरबे, शेटी मिशय तुमी शेखाने लिख्ट पारू अर्था शेखाने उन्देश्योटी होए थाके प्रतिस्थानिक, अन्दा अधव हैंज अपूर दिके, a right to my family members for personal issues, आमी, आमार family member दर के जख्खन कुन कीछुनी लेखी, तोखन शेखाने परसनाल इश्यो बावेक्तिक अतो विशय गुलो निये आलोशुना करा होए थाके अर्था शिक्खार थीरा, आमरा देखे निला, जे शिक्खो केर काछे जखन आमरा कुन चीछी लिखी, आर जखन family member दर काछे चीछी लिखी, तोखन विभिन्द खित्री किन्टु एटी आलादा होए थाके, प्रथमोतो एटी लेखार धरोन आलादा होए थाके, एक्टी ह प्रातिष्चानिक, एबंग अपोर्टी होए अप्रातिष्चानिक, अर्थात फर्माल एबंग इन्फर्माल, एबंग एकी साथे, लेखार उन्देशो किन्तो भिन्द होए, तो आमरा छिक एभावी किन्तो एप्रोष्ट गुलो रुट्त लिखते पाड़ी, तो शिक्ख एखाने जेक आस्ती कोड़ते बला होए छे, शेटी आमितन मदर के खुब शौज भावे बूछे देबो, तायर परुबर्ते क्लास्ती देखार आमोंत्रों जानी है, आस्केरी क्लास्ती एखानी शेश कोरछी